नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YouTube channel Jobs Today में। दोस्तों बहुत बड़ी यहाँ पे जो है अपडेट लेके आए हैं आप सभी के लिए। दोस्तों आपको पता होगा कि 2021 में जो है वह Indian Air Force Group C की यहाँ पे भर्ती आई थी, एक नहीं बल्कि दो दो भर्ती आई थी, दो बार आई थी, ठीक है। एक वैकेंसी आपकी जो है पाँच सौ सत्तावन पदों पे आया हुआ था जो कि फरवरी महीने में आया था, और एक आपकी वैकेंसी जो है यहाँ पे वह पंद्रह सौ पंद्रह Post पे आया था जो कि अप्रैल मंथ में आया था, ठीक है। लॉकडाउन जो है लगा था, उससे जो है पाँच छः दिन पहले जो है एक सप्ताह पहले यहाँ पे हाँ वैकेंसी आया था। तो हम बात करने वाले हैं, एडमिट सबका आ रहा है, ठीक है। आपको ध्यान देना यहाँ पे ये बात है कि एयरफोर्स जो ग्रुप सी वैकेंसी 2021 में जो आई है, आई थी दोनों वैकेंसी, उन दोनों का यहाँ पे एडमिट का आधा आ रहा है। और बहुत सारे कैंडिडेट का यहाँ पे जो है एग्ज़ाम भी शुरू हो चुका है पाँच जो है वह जुलाई से ही। और मैं अभी आपको अपडेट कर रहा हूँ, लेकिन देर आए दुरुस्त आए दोस्तों। यहाँ पे मैं आप लोग को अपडेट कर रहा हूँ इस बात के लिए कि अगर आपका Admit Card आ गया है तब तो अच्छी बात है। जिन कैंडिडेट का Admit Card नहीं है उनको क्या करना होगा और कौन सा जो है वह Admit Card किस Post की है, यानी कि किस वैकेंसी की है, कैसे पता करना है वो मैं बताऊँगा। लिखित जो एग्ज़ाम डेट है मैंने आपको बता ही दिया यहाँ पे, और कैसे आपको सारा कुछ यहाँ पे देखना है वो तमाम चीज़ें मैं इस वीडियो में बता दूंगा, ताकि आपकी जो भी डाउट है वो क्लियर हो जाए। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, उससे पहले मैं आप लोग से छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, पहली बार चैनल पर विजिट करें तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और दोस्तों आप सभी को मैंने जो है कुछ समय पहले, कुछ दिनों पहले जो है अपडेट किया था एक वीडियो के जरिए, ये बताया था कि आप लोग कैसे अपना जो है वो चेक कर सकते हैं कि आपका फॉर्म जो है वहाँ पे एक्सेप्ट हुआ या रिजेक्ट हुआ, पहुँचा या नहीं पहुँचा। तो आप लोग जो है किसी भी और काम करने से पहले जाके वो वीडियो देख लीजिए और उस तरह से आप अपना चेक कर सकते हैं, ताकि आपको एक जो है यहाँ पे वह मायने ये समझ में आ जाए कि चलो भाई मेरा जो है सिलेक्ट हो गया तो मेरा एडमिट का आना ही है, आएगा ही, ठीक है। इसकी परीक्षा जो है दोस्तों वो अगस्त तक चलेगी, तो मैं आपको सभी जानकारी दे दूंगा। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे मैं बता दूं कि ये वैकेंसी जो है वह एक वैकेंसी जो दो सौ सत्तावन में आई थी, दो सौ सत्तावन Post और पंद्रह सौ जो है पंद्रह Post पे, तो उसके लिए कि दोनों वैकेंसी का यहाँ पे जो है एक ही साथ Admit Card आ रहा है या अलग-अलग आ रहा है। तो दोस्तों अलग-अलग भी आ रहा है, ऐसा नहीं है एक ही साथ आ रहा, आ रहा है। अब यहाँ पे बात क्या होती है कि जैसे एक Post के लिए आपने दो दो बार अप्लाई किया था, ठीक है, तो वो क्या होता है कि दोनों एक ही डेट में आता है। खासकर ज़्यादा कैंडिडेट एमटीएस पे जोड़ दिए थे, इसलिए दोनों का जो है एक ही बार आ रहा है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों पाँच जो है वह जुलाई से ही इसकी एग्ज़ाम चालू हो चुकी है। मैं आपको बता दूं ये वैकेंसी जो आई थी उसकी एग्ज़ाम आपकी पाँच जुलाई से लेके अगस्त माह तक चलने वाली है और आपका जो है इसी में से कोई एक जो है डेट होने वाला है एग्ज़ाम के लिए। लगातार पर डे जो है यहाँ पे तीन शिफ्टों में हो रहा है परीक्षा। आप सभी को सिलेबस के बारे में अगर नहीं पता है तो वीडियो का लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप लोग जाकर चेक कर लीजिएगा। Post इसमें था एमटीएस का, एचकेएस का, उसका एलडीसी, क्लर्क, कुक, उसके बाद जो है फायरमैन और स्टेनो ग्रेड सेकेंड के लिए इसी तरह की और भी सारी Post थी जिसके बारे में मैंने बताया। अब दोस्तों क्या करना है आप सभी के लिए, आप सभी को अगर इसका Admit Card अगर आपको नहीं मिला है, आप तक नहीं पहुंचा है, तो आप सबसे पहले जो है मैंने बताया, जो आप जाके चेक करिए वीडियो, जिस तरह से मैंने बताया आपको कैसे फॉर्म चेक करना है अपना, जो आपको पहुंचा या नहीं पहुंचा, उस तरह से आप लोग चेक कर सकते हैं। अगर नहीं चेक कर पा रहे हैं तो आपको क्या करना है, अपने जो है नज़दीकी पोस्ट ऑफिस में जाके ये पता करना है कि कोई जो है इस नाम से, आ, इस जगह से जो है आपका Admit Card आया भी है कोई, तो वो आपको यहाँ पे जो है पता करना है, ठीक है। अगर आया होगा तो वहाँ पे रखा होगा, आपको मिल जाएगा, नहीं तो क्या होता है कि पोस्ट मैन जो होता है वो दो चार दिन लेट कर देगा, तो आप ही को उस तरह से जो है यहाँ पे प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। वैसे मैं बात करूँ Admit Card कब से इशू कर दिया गया, तो Admit Card जो है जून मंथ से ही जो है 20 जून से ही यहाँ पे इशू कर दिया गया। बहुत सारे कैंडिडेट को 15 जून का ही है, 12 जून का ही है, वह जो है यहाँ पे वह दिया गया जो आपका Admit Card है, ठीक है। इस तरह से जो है पहुंचने में उन सभी को समय लगा है, लेकिन दोस्तों सबको यहाँ पे धीरे धीरे पहुंच रहा है। जैसे जैसे जिनका पहले एग्जाम है उनको पहले मिल रहा है, जिनका बाद में है उनका बाद में आ रहा है। ये ऑफलाइन यहाँ पे जो है आप सभी को Admit Card मिल रहा है, ठीक है। तो आपको वहाँ पे सबसे पहले जाकर पता कर लेना है, अगर आपका आया होगा, ठीक है, तो आप कमेंट जरूर कर दीजिएगा या अपना स्क्रीनशॉट मुझे जो है वह Telegram Group में दे दीजिएगा या मेरे Instagram ID पे आप भेज सकते हैं। अब दोस्तों आप लोग एक स्क्रीनशॉट यहाँ पे देख रहे होंगे, ये कॉल लेटर का जो है वह स्क्रीनशॉट मैंने लिया हुआ है रिटन टेस्ट का। और इस तरह से आपको जो है वह एक जो है यहाँ पे बड़ा सा जैसे Admit Card होता है उसी तरह का मिलेगा, बस नीचे एक जो है इस तरह का भी स्टाम्प मारा होता है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं 5 जुलाई 2021 का यहाँ पे डेट दिया गया है एग्जाम का। एक यहाँ पे ये देखिए इसी लिफाफ में जो आपका Admit Card आया था, यहाँ पे देख सकते हैं एक कैंडिडेट का जो है यहाँ पे वह देख सकते हैं जो 24 जून 2021 को यहाँ पे रिलीज़ किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे आप लोग देखिए कि अब मैं यहाँ पे बता दूँ आप सभी को कि आप सभी को पहचान कैसे करना है कि 1500 जो है 15 Post वाले कौन सा वैकेंसी है और यहाँ पे दो सौ सत्तावन वाला कौन सा है, ठीक है। तो मैं आपको दोस्तों बता दूं ये भी स्क्रीनशॉट है, मैं बताने के लिए मात्र यहाँ पे स्क्रीनशॉट आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं 25 E D air force station Devlali, ठीक है। तो ये देवलाली जो लिखा हुआ है और यहाँ पे ई डी लिखा हुआ है 25 ई डी। तो क्या होगा अगर पंद्रह सौ पंद्रह सौ Post वाले जो होगा, यानी ये 1515 Post वाले जो वैकेंसी थे उसकी अगर Admit Card आपको देखने को मिलेगी तो उसके ऊपर में इसी तरह का जो है लिखा होगा उसमें, ठीक है। अगर दो सौ सत्तावन Post वाली अगर, उम, वैकेंसी का अगर आपको पीडीएफ यानी कि Admit Card अगर मिलेगा आपको तो उसके ऊपर ये नहीं लिखा होगा। ये चीज़ आप पहचान कर सकते हैं। और भी कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं या मेरे Telegram Group में आप ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि अब जो है एग्ज़ाम के रिव्यू जो है मैं आपको बताऊंगा कौन सा क्वेश्चन पूछा गया है, किस तरह की एग्ज़ाम गई है और कटअप के बारे में डिटेल में बात करूंगा। तो दोस्तों तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते फिर अगली वीडियो में।